हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सो फाइनली आज 29 October 2024 हो चुका है। आज की नई अपडेट के साथ आप सभी फाउंडर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाजवाब अपडेट आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं। बात है नए पॉपअप और हमारा नया इकोसिस्टम और फाउंडर के इनकम को लेकर नई अपडेट जो हमारे हैदराबाद के हेड ऑफिस से आई है। साथ ही कुछ अपडेट बैंक को लेकर भी है। वह कौन सी बैंक है जिन बैंक में बिडरोल नहीं मिलेगा और वह कौन सी बैंक है जिन बैंक में फाउंडर को बिडरोल मिलेगा। तो सारी अपडेट आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। पहली बार चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस और करना। चलिए साथियों, अब शुरू करते हैं वीडियो को आगे। हमारे सीईओ जो पिछले कुछ दिनों से लाइव नहीं आए हैं, लेकिन उनका एक मैसेज ज़रूर आया है और वह मैसेज हैदराबाद के हेड ऑफिस से सभी इंडियन फाउंडर के लिए मिला है और उस मैसेज में जो अपडेट है वह मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो बात करते हैं हमारे नए सिस्टम के बारे में। सर ने नए सिस्टम के बारे में जो कहा है वह यही बात कही है कि हमारा सिस्टम 12 से 24 घंटे में लाइव हो जाएगा। जैसे ही हमारा सिस्टम लाइव होता है सभी फाउंडर का केवाईसी भी शुरू हो जाएगा। उसके बाद कुछ नहीं बचता है, सिर्फ इनकम ही इनकम बचती है। यानी कि यह सब काम होने के बाद फाउंडर का इनकम आना भी शुरू हो जाएगा। अब यह पैसा आपके wallet तक पहुंच जाएगा, लेकिन आपको बैंक में लेने के लिए कौन सी बैंक में आपका अकाउंट होना ज़रूरी है। साथियों, बैंक ग्रामीण क्षेत्र में नहीं होना चाहिए क्योंकि उन बैंक के पास स्विफ्ट कोड नहीं होता और हमारी जो कंपनी है फॉरेन कंपनी जो कि डॉलर में पैसा देती है, डॉलर से इंडियन करेंसी में पैसा लेने के लिए हमको स्विफ्ट कोड की आवश्यकता होती है। तो आप सभी फाउंडर ऐसी बैंक में अकाउंट खुलवाए जिस बैंक का स्विफ्ट कोड हो, तभी पैसा आपके बैंक से जेब तक जाएगा। तो आशा करता हूं आप मेरी दी हुई जानकारी से संतुष्ट होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल अर्निंग ओपी अपडेट को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, वंदे मातरम।